Hello guys and welcome back and इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे CapCut PC application के अंदर अपनी वीडियोस या अपनी पिक्चर्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। सो, इंपोर्ट करने का तरीका बहुत सिंपल है गाइस आपने इस तरह CapCut PC application को ओपन करना है ठीक है? एंड ओपन करने के बाद आपने यहाँ पर इंपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है लाइक this import के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद आप जिस वीडियो को इंपोर्ट करना चाहते हैं आपने उस वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। एंड then आपने ओपन के ऊपर क्लिक कर लेना है तो यहाँ पर आपकी जो वीडियो है वो इंपोर्ट हो जाएगी, ठीक है? इसके अलावा अगर आप किसी पिक्चर को इंपोर्ट करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आपने इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड then आपने उस पिक्चर को इंपोर्ट करना है जिस पिक्चर को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं, ठीक है? लेट से यहाँ पर मैं एक पिक्चर को इंपोर्ट कर लेता हूँ लाइक this. तो आप इसी तरह पिक्चर्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक दूसरे तरीके से भी पिक्चर्स या वीडियोस को इंपोर्ट कर सकते हैं। आपने इसको मिनिमाइज़ करना है, ठीक है? एंड उसके बाद आपने अपनी वीडियो या अपनी पिक्चर को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है लाइक this, ठीक है? तो आप इसी तरह भी वीडियो या पिक्चर्स को इंपोर्ट कर सकते हैं CapCut application के अंदर, ठीक है? So that's it guys and this is how you can import videos and pictures in CapCut application. आप इसी तरह CapCut PC application के अंदर अपनी पिक्चर्स या वीडियोस को इंपोर्ट कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। एंड uh, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.